मद्धिप्रदेश में एक और कॉंग्रेस की भारत चोड़ो यात्रा निकल रही है तो वहीं दूसरी और शांती माने जाने वाले खंडवा में दो पक्षों के बीच विवाद की स्तिती बन गई इस बीच एक हिंदुवादी नेदा का वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो पुलिस से आदे घंटे के लिए हटाने की बात कर रहे हैं जबकि मुसलिम पक्ष के लोग खंडवा में अमन चैन की बात कर रहे हैं हिंदु पक्ष के नेता आशोक पालिवाल का कहना है कि मुसलिम युवकों को इसलिए पीटा क्योंकि उन्होंने हिंदु समाज की बेटियों के साथ छिर छाड़ की जिहादियों के दुआरा हमारी बेहनों को छेड़ खान की घटना बार बार बढ़ती जा रही है और चुकि यह निवाड की पावन भूमी है श्री दादा जी की नगरी है यहाँ पर इस प्रकार की घटनाओं को अब शहन करने की समाज में शक्ति नहीं है और सारी घटना उजागर हो जाती है तो कल एक बहन जब अपने दौरा चेड़खानी की गई उसके उपार तो उसकी एफाइयार दर्ज करवाने जब वो ठाने जाती है तो उसकी एफाइयार लिखी नहीं जाती दिन गंटे तक और दूसरा पक्षा आता है उनके दो चार पांश आपस में ही लड़ गय समाज का अधिकार है यहां पर आप कोई वी श्रद्दा काटी नहीं जा सकती तो श्रद्दा को बचाने के लिए अगर हिंदू वीरों को इस प्रकार के जिहादिओं को मारना भी पड़ेगा तो वह लड़ेगा और मारेगा तो हमारा प्रशाशन से कहना है कि उन्होंने मार फटर काई फड़कानी करके तो एकिक आपने उनकी ढटना फाइर करी लियरे कि यहां और छेड़ खानी करेंगा भू फोड़वा मेंने जबान का में उसके अपराद सिया मतलब तो में उसके आफ आफ देञार करवाई को सुरक्षा देनी चाहिए नहीं पर्णाव की compliance तो उनका भी काम है कि जाना जाए है तो इस प्रकार की घटना और अन्य जगह पे छूप जाती है वहीं इस मामले में सफाई देते हुए शहर काजी स्यद निशार अली ने कहा कि हम अपनी इलाके में शांती चाहते हैं हमारी ओर से किसी भी प्रकार की अशांती नहीं चाहिए विशेष्ट में जो कुछ चिपढ़नी दी है कि आदा घंट आप पुलिस हटा लो इन लोगों से तो हम निपट लेंगे तो मीडिया के माध्यम से मैं आप लोगों के सामने ये गुदारिश करना चाहता हूं कि ऐसा व्यक्ति अगर उसने ये शब्द कहा है तो कहीं न कहीं उनकी कोई न कोई तैयारी तो होईगी ठीक है रही बात ये है कि घंटवा का मुसल्मान समाच जब भी कोई आंदुलन करता है डेली केशन लेके आता है आज भी आपने देखा इससे पहले भी आपने देखा हजारों की तादाद में जमा जरूर हुए है लेकिन तमाम लोग खामोशी के साथ अपना इतिजाज करते हैं लेकिन कल की घटना के हम निंडा करते हैं, वहाँ पर पुलिस परशाशन के खिलाफ नारे लगाए गए हैं, पुलिस परशाशन को मुर्दाबाद कहा गया है, खाकी वर्दी के घध्दारों को, गोली मारो, सालों को ऐसे नारे लगाए गए हैं हम पुलिस परशाशन से ये मांग करते हैं कि पुलिस परशाशन जो है ऐसे वेक्तियों के उपर सक्त से सक्त कारवाई करें ताके आने वाले वक्त में हमारा शहर जो है हम जो चाहते हैं अमनमान का टापू बना रहे वो बना रहेगा और रही बात आदे अब मामले में खंडवा, S.P., वेवेक सिंग ने कहा कि मामले की जाज कराई जा रही है और जो भी दोशी मामले में पाया जाएगा उसके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी जो कि आपति जिनक है और जिस पर कारवाई का निक लिए उन्होंने ग्यापन दिया है मुस्लिम समाज ने और जिस पर हम पूरी ग्यापन को देखके जैसा प्राइज है तो उसमें कारवाई की जाएगी कुछ नारिवाजी थी सर्क वीडियो में कुछ उन्होंनों वीडियो फुटेज हुए और वोसाई भी पेंड़ाई भी दिया है और ऐसे चीज़ बताई कि उसमें आपति नारिवाजी और इसाई चियों का प्योग किया गया है और जिससे कि कही ने कहीं के संप्रताइक दरसल खंडवा के दुबे कॉलोनी में हिंदू समाज के लोगों पर मुसलिम युवको से मारपीट का आरोप था जिसके बाद मुसलिम समाज ने थाने का घिराव करते हुए 20 लोगों पर FIR करवाई थी पुलिस के सेक्षन के बाद दूसरे दन बुद्वार को रियक्षन देखने को मिला जिसमें आदे घंटे के लिए पुलिस हटाने की बात की थी जो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है पंजाब केसरी टीवी के लिए खंडवा से निशात मुहमत सिद्दकी की खबर हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद